दोस्तो आज आपके लिए एक बहुती बड़ी गुड न्यूज है और यह सबके लिए गुड न्यूज है जितने भी टैन और यूजर्स है और जितने भी टैन और लवर्स है उनके सब भी के लिए गुड न्यूज है तो दो न्यूज मैं आपको यहाँ पर देना चाहूंगा कोई भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकता तो यहाँ पर एक न्यूज यहाँ पर निकल के आई है कि अब यहाँ पर अपडेट हुआ है आपको पता होगा है टैनोर डी का स्मार्टफोन ता जो कि बहुत पहले लॉंच हुआ था और अब यह स्मार्टफोन जो है बंद हो गई है तो ही कम्पनी है वो बंद हो जाएगी तो वो ड़र भी आप अपने मन से निकाल ली मइजिए ठीक है आप कम्पनी नहीं बंद हो ने वाली है इसका मैं लीक्स निकला है, गीक बेंच निकला है, जैसा कि मैंने पोस्ट में डाला था, कमुनीटी टैब में, वहाँ पर आपने देख लिए होगे कि यहाँ पर जो कुछ लीक्स है, यहाँ पर पता चल रही है कि जो स्मार्ट फोन होगी, वो Oreo के साथ आएगी, Snapdragon का 660 के साथ प्रोसेजर होगा, और यहाँ पर जो RAM है, 6GB RAM के साथ आने वाली है, और ऐसा भी एक लीक्स मुझे पता चल एक्शुली में कन्फर्म नहीं होगी, जो फोन है, वो 12000 के प्राइस में आएगा, 6GB वाला RAM वाला फोन, 12000 में आएगा, तो यार यह तो बहुत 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 दमाल मचा देगा, तो आप मुझे बताइए कि आपको कैसा लग रहा है, जान करके Tenor G2, जल्द आने वाला January के मन्द में बर जरूर यह लाँच होगा, अब बस एक थोटा सा लीक से, Geekbench इसकी स्कोर दिखाई गई है, लेकिन अब यह लाँच कब होगा, इतना पता नहीं, तो आज यह जो लीक से साबित होती है, कि भाई, कमपनी जो है, वो सही जा रही है, और आगे यह फोन्स लाँच करने वाली है, जीटू कब तक फोन आएगा, जैन तक मुझे लगता है कि यह फोन आज आएगा, और जब यह फोन्स की कुछ भी लीक मिलता है, तो मैं आपको आपको क्या लगता है, आपको कैसा फील हो रहा है, यह फोन न्यू लाँच हो रहा है, यह जानकर मुझे कमेंट बोक्स में जरूर बताना, इस वीडियो को पूरा शेयर कर, तो दबा के शेयर कर, जीतने भी 10 ओर हेटर्स के तक यह पहुचना चाहिए, कि बहुत सारे लोग झाल